हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet No 90 A, जो कि 11 October 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों हिन्दी। और आज हम पढ़ेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ सर्दी आई, जो कि एक कविता है। तो बच्चों सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। आइए बच्चों, सर्दी आई कविता की कुछ पंक्तियाँ हम फिर से गाते हैं। तो चलिए पहले इन पंक्तियों को हम गा लेते हैं। सर्दी आई सर्दी आई, ठंड की पहने वर्दी आई, बाहर सर्दी घर में सर्दी, पैर में सर्दी सर में सर्दी, इतनी सर्दी किसने कर दी, अंडे की जम जाए जर्दी। तो आप इस कविता को एक बार अच्छे से गाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं आगे वर्कशीट में हमें क्या दे रखा है। बच्चों, थोड़े ही महीनों में कविता में बताई गई सर्दी जैसी ही सुकड़ी चाल कर देने वाली सर्दी पहने पड़ने वाली है। यानी कि देखो, सर्दियां धीरे धीरे शुरू ही हो रही हैं और कुछ समय में सर्दी तगड़ी हो जाएगी। ऐसे में आप अपना ध्यान रखिएगा। अब आइए इस मज़ेदार कविता पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। पहला प्रश्न है कि कविता में ठंड से सभी की नाक कैसी हो गई? दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प पर गोला लगाइए। तो सभी की नाक लाल हो गई थी, तो आप गा ऑप्शन पे गोला लगा देंगे, ठीक है बच्चों। दूसरा प्रश्न है कि बच्चों, नीचे सर्दियों में प्रयोग होने वाले गर्म कपड़ों के चित्र दिए गए हैं, इन्हें पहचान कर इनके नाम लिखिए। तो देखिए ये क्या है, ये है मोज़ा, ये क्या है, ये है टोपी, और ये क्या है, ये है स्वेटर। तो चलिए इन सभी के नाम हम लिखते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्या था, मोज़ा, तो जा के नीचे बिंदी आप लगाना ना भूलें, ठीक है। दूसरा है टोपी और तीसरा है स्वेटर, ठीक है। तो इस तरीके से हमने दूसरा प्रश्न भी हल कर लिया। तीसरा प्रश्न है कि नीचे दिए गए कामों में से सर्दियों में आपको कौन-कौन से काम करना पसंद है। जो काम पसंद है उनके आगे मुस्कुराता हुआ चेहरा बनाना है आपको, और जो काम पसंद नहीं है उसके सामने उदास चेहरा बनाना है। तो देखिए, रजाई में सोना, तो सर्दियों में रजाई में सोना सभी को बहुत पसंद है, तो आप यहाँ पे ऐसा मुस्कुराता हुआ चेहरा बना देंगे, ठीक है, ऐसे स्माइल करता हुआ फेस।
दूसरा है ठंडे पानी से नहाना। तो ठंडे पानी से नहाना सर्दियों में किसी को भी पसंद नहीं है, तो आप यहाँ पे उदास चेहरा बनाएंगे। ठीक है, पहले गोल बनाएंगे, फिर यहाँ पे आप आंखें बनाएंगे और फिर इस तरीके से उदास चेहरा बनाएंगे। और दूस-, तीसरा है धूप में खेलना। तो धूप में खेलना सर्दियों में हम सभी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो यहाँ पे भी हम मुस्कुराता हुआ चेहरा बना देंगे। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से तीसरा प्रश्न भी हल हो गया। चलिए अब देखते हैं आगे हमें क्या कह रखा है। आगे कह रखा है आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, यानी इस चित्र को आपको ध्यान से देखना है। आपको क्या लगता है चित्र में दिख रहे खरगोश और व्यक्ति आपस में क्या बातें कर रहे होंगे, यानी ये आदमी और ये खरगोश क्या बातें कर रहे होंगे। अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी कि बातचीत को ज़ोर-ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो आपको सोचना है कि ये क्या बातें कर रहे हैं, उसको फिर बोलना है और उसके बाद अपनी कॉपी में लिखना है। चलिए इसका आंसर मैं आपको लिखकर फिर दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए आदमी बोलता है, खरगोश भाई सर्दियाँ आने वाली हैं, कुछ गर्म कपड़े ले जाओ। तो खरगोश बोलता है, दुकानदार भाई मेरे बाल ही मुझे सर्दियों से बचा लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बात है आदमी और खरगोश की। चलिए आगे देखते हैं। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों से पूछा जा सकता है कि कड़ाके की ठंड में खुद का ध्यान रखते हुए हम अपने आसपास के ज़रूरतमंद लोगों की मदद किस प्रकार कर सकते हैं, जैसे कि संभव हो तो पुराने गर्म कपड़ों को दान कर सकते हैं हम। तो बच्चों आप अपने पेरेंट्स से डिस्कस करेंगे कि हम उन लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं जो कि इस ठंड में ठंड की वजह से परेशान हैं और ठंड से बचने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं है। एक उदाहरण तो उन्होंने ये दे रखा है कि जो हमारे पास पुराने गर्म कपड़े प-, पड़े हुए हैं जिन्हें हम नहीं इस्तेमाल करते हैं, तो उनको हम उन लोगों को देकर उनकी मदद कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आपको का-, कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी ना? अब बताइए कि आज आपने क्या नया सीखा। I hope आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.